ओम शांति। आज 7 मई 2024 है और आज की साकार मुरली में बाबा ने हम बच्चों को स्थायी खुशी ना रहने का कारण बताया। बाबा ने कहा कि अगर हमारी बुद्धि भटकती है और और बातों में जाती है तो स्थायी खुशी नहीं रह सकती। और दूसरा, अगर हम अकर्मी नहीं बने हैं, अभी भी विकर्म कर रहे हैं, तो भी स्थायी खुशी नहीं रह सकती। खुशी के बात करें तो बाबा हमें पूरे मास में भिन्न भिन्न पॉइंट्स खुशी की बता रहे हैं। तो बुद्धि के भटकने से दुख कैसे आता है और कैसे हम हमेशा बाबा के साथ सुख का अनुभव कर सकते हैं, उसकी एक युक्ति आज फिर से बाबा बता रहे हैं। सुनते हैं वो आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। आप में जो भी विशेषताएं हैं उनको सामने रखो, कमजोरियों को नहीं, तो अपने आप में फेथ रहेगा। कमजोरी की बात को ज़्यादा नहीं सोचना, तो सदा खुशी में आगे बढ़ते जाएंगे। बाप का हाथ पकड़ने वाला सदा आगे बढ़ते हैं, यह निश्चय रखो, क्योंकि आपका साथी मजबूत है, इसलिए पार हो ही जाएंगे। आज बाबा ने हमेशा खुश रहने के लिए हमें दो युक्तियां बताई हैं। एक तो बाबा ने कहा अपनी कमजोरियों के बारे में ज़्यादा नहीं सोचो, और दूसरा बाबा ने कहा बाबा के साथ हमेशा आगे बढ़ते चलो। बाबा ने जो हमें मुरली में भी आज कहा कि बुद्धि भटकती बहुत है। क्यों भटकती है? क्यों? क्योंकि हमने ही अपने लिए बहुत बड़ा माया का जाल बना लिया है, अपनी कमी कमजोरियों का माया का जाल। जब योग करने बैठते हैं तो वो सारी बातें सामने आती हैं कि अभी तक ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, या दूसरों के साथ संबंधों का माया जाल। ये भी बुद्धि में बहुत बार बार आता है, फलाना ऐसा है, ऐसा करता है। कोई अच्छा है तो भी बुद्धि खींचती है, कोई अच्छा नहीं है हमसे तो भी बुद्धि खींचती है। इसलिए बाबा ने कहा कि हमेशा अपनी विशेषताओं को स्मृति में रखो। विशेषताओं को स्मृति में रखेंगे तो विशेषताएं भरने वाला स्वतः ही याद आएगा। मैं शांत स्वरूप हूँ तो शांति का सागर स्वतः ही मेरे साथ है।
मैं आत्मा शक्तिशाली हूँ तो सर्वशक्तिवान सदा ही मेरे साथ है। यही है योग। और जितना जितना हम योग में स्थिर रहते हैं, बाबा के साथ का अनुभव करते हैं, उतना उतना हमारे अंदर समर्थी आती है, कमज़ोरी स्वतः मिटती है, बुद्धि के भटकने का कारण स्वतः ख़त्म हो जाता है और स्थिर बुद्धि, जैसे बाबा ने आज मुरली में कहा, वो हमेशा खुशी का अनुभव करती है, क्योंकि वो स्थिर हुई ही खुशी के सागर के आधार पर है। दूसरा बाबा ने कहा, हमेशा ये याद रखो कि चाहे कुछ भी हो, हमें निश्चय है कि हम पार हो ही जाएंगे। जैसे मान लीजिए एक ट्रेन चल रही है, उस ट्रेन के अंदर जो आगे बढ़ रही है, हम आगे के डब्बे से पीछे के डब्बे में भी क्यों ना पहुंच जाएं, लेकिन ट्रेन तो आगे बढ़ रही है। तो भले हम थोड़ा धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, आगे पीछे ट्रेन के अंदर कर रहे हैं, लेकिन जिस ट्रेन में बैठे हैं वो आगे निरंतर चल रही है और हमें मंजिल तक पहुंचा ही देगी, यह निश्चय हमें होना है। तो हमने बाबा का हाथ एक बार पकड़ लिया, बाबा का हाथ पकड़ने वाला भगवान के हाथों में जिसने जीवन दे दिया, वो कभी भी पीछे आ नहीं सकता। पीछे अगर लाती है कोई तो वो तभी जब हमारी कमज़ोरियां बाबा से हमें दूर कर देती हैं। इसीलिए अपने गुण स्वरूप में स्थित होंगे और अपने गुणों की विशेषताओं का ही चिंतन करेंगे तो योग भी सदा लगा रहेगा और खुशी का पारा भी चढ़ा रहेगा। ओम शांति।